आज मैं आपको एक इतना पावरफुल organic fertilizer बताऊंगी जो कि organic fertilizer ही नहीं है, बल्कि वो insectiside, pestiside और और fungiside का काम करेगा, यानी कि ऑल इन वन इसमें मिलेगा आपको सभी प्रकार के पौधों के लिए, आपके चाहे आउटडोर है, indoor है या फिर फल फूल सब्जी वाले कोई भी पौधे हैं, सब में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा इसको। इसको बनाने के बाद में आप बाज़ार से ला करके कोई भी fertilizer देने से बचेंगे और इसको ही यूज़ करेंगे। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहला इंग्रेडिएंट्स क्या है, ये नीम के पत्ते। नीम के पत्ते में बहुत गुण पाए जाते हैं। नीम के पत्ते में anti inflammatory, antioxidant, anti bacterial गुण पाए जाते हैं। पौधों के लिए तो ये वरदान होता है। नीम के ऑयल हम पेड़ पौधों में कीड़े मकोड़े मारने के लिए, मिलीबग मारने के लिए यूज़ करते हैं ना, तो ये पत्तों पत्तों का उस वैसे ही काम होगा। तो ये ज़बरदस्त fertilizer बन करके तैयार होगा। आपके गार्डन में है तो वहाँ से लीजिए, नहीं है तो आप कहीं से भी इसको ले सकते हैं। मेरे गार्डन का है ये, मैंने अपने गार्डन में उगाया है। तो देखिए मैंने ज़रूरत के हिसाब से जितने पत्ते चाहिए मैंने ले लिए हैं। तो इस तरह से नीम के पत्ते पूरी डंडी के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर पत्तों को अलग करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कर सकते हैं, कोई इसमें बॉन्डिंग नहीं है। तो मैंने पत्ते अलग कर लिए हैं इस तरह से डंडियों से। अब मैं इसको इसमें और कुछ मिलाऊंगी जो कि और पावरफुल बनेगा ये fertilizer के साथ साथ। दो ग्लास पानी में मैंने इसको कढ़ाई में गैस के ऊपर चढ़ा दिया है। अब इसमें एक और पावरफुल fertilizer डाल रही हूँ मैं, ये है चाय पत्ती। चाय पत्ती बहुत असरदायक होता है पौधों के लिए। ये मिट्टी को एसिडिक बनाता है, खाद का काम करता है, पौधों की ग्रोथ बनाने में हेल्प करता है। और ये नीम के पत्तों के साथ मिलके इसका पावर और चार गुना बढ़ गया है। इस तरह से इसको पाँच से दस मिनट खौला देना है अच्छी तरह से, और उसके बाद में ये ठंडा हो जाएगा जब, तब हमें छान करके इसको यूज़ करना है। अभी और भी इंग्रेडिएंट्स इसमें मिलाना है जो कि पौधे के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। तो इस तरह से इसको छान ले रही हूँ मैं, और जो छानने के बाद में ये बच जाएगा जो भी वेस्ट, इसको फेंकना नहीं है। इसको चौबीस घंटे के लिए या बारह घंटे के लिए या चार छः घंटे पानी में और भिगो के रख दीजिए, उस पानी को यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद भी नहीं फेंकना है इसको, उसको मिट्टी में गाड़ दीजिए गमले के किसी भी, या फिर ऐसे भी fertilizer बनाते हैं तो वहाँ डाल दें। तो ये यूज़फुल ही है, वेस्ट नहीं है, बिल्कुल भी नहीं फेंकना है। तो इस तरह से मैं छान ले रही हूँ। नीम के पत्ते बहुत ही फ़ायदेमंद है फ्रेंड्स। इस इस पूरे पावर जो पावरफुल organic fertilizer बना रही हूँ मैं इसमें, तो नीम के पत्ते ज़रूर यूज़ करिए आप। तो इस तरह से देख सकते हैं इसका पानी इतना काला बन रखा है, बहुत पावरफुल है। इसमें बहुत सारे न्यूट्रिशन आ गए चाय पत्ती के और नीम के पत्तों के, और प्लस एक और क्या, लोहे की कढ़ाई में मैंने इसको बनाया था तो लोहे में आयरन होता है, वो आयरन भी मिल गया उसको। अब देखिए ये 400 ml का ग्लास है, मैंने इसके हिसाब से बनाया है और अपने पौधों के हिसाब से थोड़ा बच गया उसको अलग रख दिया। ज़रूरी बात इसमें यह कि डायरेक्ट नहीं डालना है पौधों में। डायरेक्ट डालने से पौधे में नुकसान हो सकता है, क्योंकि अगर हम दवाई कुछ खाते हैं, ओवरडोज खा लेने से हमारे लिए नुकसानदायक होता है। तो ये सेम पौधों के साथ भी है, जो भी खाना उनको देना है ओवर नहीं देना है। तो इसमें पानी मैं अभी और डालूंगी, डाइल्यूट करना है तभी देना है पौधों में।
तो अभी इसमें मैं मिलाऊंगी एक और पावरफुल fertilizer, organic fertilizer, जैविक खाद है ये, और एक insectiside भी है, कीड़े मकोड़ों को मारने में भी बहुत हेल्प करता है। तो इसको मैंने घर में खुद से तैयार किया है। ये है वुडेक्स, यानी कि लकड़ियों की राख। लकड़ियों की राख मेरे गार्डन में लकड़ियाँ बहुत सारी थी, मैंने उनको जला करके तैयार कर लिया क्योंकि मुझे चाहिए था, कहीं मुझे ये मिल नहीं रहा था। अगर आपके आसपास कोई लकड़ियाँ जलाते हैं, यूज़ करते हैं, तो आप वहाँ से ले सकते हैं। तो इस लकड़ियों की राख को पौधों में डालने से बहुत फ़ायदे हैं फ्रेंड्स। ये ये इसमें भरपूर मात्रा में पोटेशियम, कैल्शियम, फास्फोरस बहुत कुछ मिलता है और भी बहुत सारे न्यूट्रिशन होते हैं पौधों के लिए। अगर राख अगर आप इस पौधों में छिड़काव कर देंगे, पौधों की पत्तियों में डाल देंगे, तो उससे जो कीड़े मकोड़े होते हैं पत्तियों में वो भी मर जाते हैं। और ये पौधों की जड़ों के लिए ग्रोथ बनाने में, पौधों में फल फूल लाने में बहुत हेल्प करता है। तो इसको इसलिए मैं मिला रही हूँ क्योंकि मेरे को बनाना है एक ऑर्गेनिक तरीके से fertilizer, ताकि मेरे सभी प्रकार के पौधों के लिए बहुत फ़ायदेमंद हो। तो आप लोग ज़रूर से इसको यूज़ करिएगा। तो इस तरह से मैंने इसको सिंपल पानी में दो चम्मच के लगभग घोल दिया था। ज़्यादा पानी में भी आप इसको घोल के रख सकते हैं, लेकिन मेरे मैंने ऑलरेडी इसको fertilizer बना रखा है, उसके हिसाब से मैं मेजरमेंट किया है, तो मैंने सिर्फ कम पानी में इसको घोल के डाल दिया इसमें। अब मैं इसमें डालूँगी जो कीड़े मकोड़ों को फंगस इन्फेक्शन होता है उसके लिए ऑर्गेनिक तरीके वाला यूज़ करूँगी, ये हल्दी। हल्दी आपके पास है, हर घर में मिल जाएगा, कहीं भी ऐसा नहीं कि नहीं मिलता, तो हल्दी को यूज़ ज़रूर करिए। ऑर्गेनिक है, कोई नुकसानदायक चीज़ नहीं है ये। साफ fungiside भी यूज़ कर सकते हैं। फंगल इन्फेक्शन मिट्टी में आए दिन अभी बरसात के मौसम में लगते रहते हैं। एक और fertilizer पावरफुल ऑर्गेनिक है ये केले के छिलके। केले के छिलके में भरपूर मात्रा में पोटेशियम, फास्फोरस, जिंक, बहुत मिनरल्स काफ़ी सारे पाए जाते हैं जो हमारे सभी प्रकार के पौधों के लिए फ़ायदेमंद है। दो सूखे केले के छिलके मैंने कट करके डाल दिए। आप पाउडर फॉर्म है तो दो चम्मच डाल दीजिए इसी पानी में। मैंने काट करके यूज़ कर रही हूँ, मैं इसको कैसे करूँगी आप आगे देखते रहिएगा। देखिए अब पानी को मैं डाइल्यूट करूँगी। सिम सीधा मैंने कहा था आपको डायरेक्ट नहीं डालना है क्योंकि पौधों के लिए नुकसानदायक होता है। तो इसको मैं इसी कप के हिसाब से ग्लास, जिस कप बर्तन जो भी आपने ग्लास लिया है उसके हिसाब से पानी आपने मेजरमेंट लेना है, जितना अमाउंट में लिया था तो मैं जैसे लिया था वैसे डाल रही हूँ। अब लास्ट में ये ग्लास थोड़ा कम था पानी तो मैं और थोड़ा सा डाल दिया मैंने, यानी कि साढ़े चार ग्लास के लगभग मैंने डाल दिया है पानी। अब सबसे ज़रूरी काम क्या है कि जब भी हमने जिस भी प्लांट में, जिस गमले में हमने इस fertilizer को डालना है, उसकी मिट्टी को अच्छी तरह से गुड़ाई कर लेना है। गुड़ाई करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि गुड़ाई करने से क्या होता है कि मिट्टी हल्की हो जाती है। इसके उलट पुलट होने से जो भी इसमें हवा की रोक रुकावट होती है वो हवा बिल्कुल जड़ तक चली जाएगी और हवा जड़ तक चली जाएगी, यानी मिट्टी हमारी अच्छी तरह से हिल गई है तो जो भी हम न्यूट्रिशन डालेंगे पूरे नीचे जड़ तक पहुंचेगा, उसका असर जल्दी होगा। पूरा जड़ आराम से नीचे से लेकर के सारे पार्ट्स में सप्लाई करेगा ऊपर तक, टिप तक, तो जल्दी से इसका रिजल्ट मिलेगा। अब जो बनाना पील है, केले के छिलके हैं, उसको मैं कैसे यूज़ कर रही हूँ देखिए।
इस तरह से ले लिया है। अब जो गमले की मिट्टी को एक साइड से हटाना है और मिट्टी में दबा देना है थोड़ा थोड़ा करके, क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में पोटेशियम है तो पौधे को जब हम पानी डालेंगे तो धीरे धीरे करके ये मिट्टी में घुलता जाएगा, सड़ता जाएगा और पानी हमारे पौधे की जड़ तक पहुंचेगा, जड़ मजबूत होगा, जड़ मजबूत होगा, तना मजबूत होगा। इसमें बहुत बम्पर में फ्लावरिंग, फ्रूटिंग जो भी कलियां बनेगी, गिरेंगे नहीं, झड़ेंगे नहीं, मजबूती होगी, पौधे की ग्रोथ अच्छी होगी, ओवरऑल सब चीज़ के लिए फ़ायदेमंद है। तो देखिए इस तरह से मैं इस पानी को भी डाल रही हूँ इसमें, और तो थोड़ा थोड़ा करके डालना है। मिट्टी सूखी नहीं होनी चाहिए, ड्राई बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, थोड़ा सा मॉइस्ट बना रहना चाहिए मिट्टी में, तभी हम डालें इसको। और जब भी इस fertilizer, कोई भी fertilizer हम डालते हैं तो मॉर्निंग में और इवनिंग में ही डालें, तो दिन में नहीं डालेंगे इसको। तो देख सकते हैं इस तरह से मैंने इसको डाल दिया है। अभी सभी प्रकार के पौधों में इसको डाल सकते हैं, outdoor, indoor, flowering, fruiting, vegetable जो भी है, कोई नुकसान नहीं होगा। ज़्यादा भी डाल देंगे तो नुकसान नहीं है, क्योंकि ये ऑर्गेनिक तरीके से बनाया गया, घर में बनाया गया है। केमिकल वाला थोड़ा नुकसान करता है, बट ये ऑर्गेनिक बिल्कुल भी नुकसान नहीं करेगा। चाय पत्ती मैंने जो डाला है, ये organic fertilizer तो है ही है, साथ में इसमें जो टैनिन नामक एसिड होता है वो वो पौधों को बीमारियों से लड़ने के लिए हेल्प करता है, उसके पावर बढ़ाता है और ये मिट्टी को एसिडिक बनाता है, भुरभुरी बनाता है, पौधे की ग्रोथ करने के लिए हेल्प करता है। ऑल ओवर ये सब कुछ बहुत पावरफुल है। जब ये सड़ जाता है तो एक केचुए को पनपने में हेल्प करता है, जो पौधों के लिए, मिट्टी के लिए, गमले के लिए, गार्डनर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, चाय पत्ती का यूज़ करके, नीम की पत्ती का यूज़ करके, जो भी ऑर्गेनिक तरीके से ये fertilizer बनाए, आप लोग ज़रूर यूज़ करिए। आपके सभी प्रकार के पौधों में इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। एक बार आप यूज़ करके देखेंगे तभी पता चलेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर वीडियो आपने यहाँ तक देखा, हेल्पफुल रहा तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा, इससे हमें भी मोटिवेशन मिलता है। धन्यवाद।